और डिजिटल प्रोटेस्ट से अगर सरकार नहीं मानती है तो फिजिकल प्रोटेस्ट तो हमारा ब्रह्मास्त्र है, उसको तो हम लोग चलाएंगे ही। ब्रह्मास्त्र से हम लोग नहीं लास्ट में चलाएंगे।
ऐसा कोई सीट नहीं है जिसमें कि बिकाऊ नहीं होता है, चाहे वो बिहार का हो चाहे केंद्र सेंट्रल का हो, सभी बिकाऊ होते जा रहा है।
हम छात्रों को मिल के फिजिकली आंदोलन करने के लिए नौबत आ गया, क्योंकि इस तरह से हम लोग अब नहीं रुकेंगे।
मोदी जी सोचते हैं उनके तरह हम लोग भी पकौड़ा तले, तो ऐसा नहीं है।
प्रोटेस्ट ऐसा होना चाहिए कि सीधा नरेंद्र मोदी जी तक जाए संदेश, नरेंद्र मोदी जी पर दबाव बने कि ये आपकी लड़ाई है, खुद की लड़ाई है। आपकी संख्या लगभग 2.5 करोड़ है और आपको किसी से परमिशन लेने की जरूरत नहीं है। ये जो आप लोग नौकरी का झांसा आपको दिया गया है ना, ये नौकरी जो वैकेंसी है वो भी कम कर दी जाएगी। हो सकता है कि कैंसिल भी ना वैकेंसी हो जाए।
नमस्कार, आप देख रहे हैं the India top, मैं हूं आदेश पुरी। दुनिया का सबसे बड़ा परीक्षा और एक तरह से कहें तो सबसे बड़ा ज़्यादा संख्या में भर्ती करने वाला बोर्ड भारतीय रेलवे बोर्ड, इसके द्वारा 35,000 NTPC और लगभग 1 लाख ग्रुप डी के लिए 2019 के मार्च में नोटिफिकेशन जारी किया गया। और आज देखिए कि लगभग 2.5-3 साल होने जा रहा है, NTPC process में है और ग्रुप डी के बारे में कोई सूचना ही नहीं है। और ये छात्र आप देख रहे हैं, ऐसे छात्र जो हैं वो देश के हर एक जगहों पर तैयारी कर रहे हैं। आपको बता दें कि इन दोनों परीक्षा में 2 करोड़ 40 लाख के आसपास कैंडिडेट शामिल हो रहे हैं और इनके भविष्य के साथ ऐसा खिलवाड़ किया जा रहा है कि 3-3 सालों से इन्हें लटका के रखा गया और एग्जाम का डेट तक नहीं दिया जा रहा है। हमारे साथ कुछ कैंडिडेट हैं, उनसे हम बात करेंगे। NTPC आपने दिया, 3 साल हो गया, अभी तक क्लियर नहीं हुआ, ग्रुप डी का कोई उसका कोई खोज खबर ही नहीं है, क्या कहना है?
वो तो रेलवे बोर्ड को चाहिए कि जो है ना NTPC exam दिया तो उसका तुरंत आंसर है, सीट और आंसर की जारी कर दिया है, पर जो है रिजल्ट घोषित नहीं किया, मेरिट घोषित नहीं किया। इसमें भी हमको लगता है कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ धांधली है रेलवे बोर्ड का, काहे कि उसमें ऐसा कोई सीट नहीं है जिसमें कि बिकाऊ नहीं होता है, चाहे वो बिहार का हो चाहे केंद्र सेंट्रल का हो, सभी बिकाऊ होते जा रहा है। इससे विद्यार्थी को बहुत सारी कठिनाई झेल कर ये एग्ज़ाम को पास करते हैं, तब पर भी ये धांधली होती रहती है। उसको चाहिए कि विद्यार्थी कितना गरीबीपन को झेलते हुए यहाँ पर पहुँचते हैं, तब पर भी उसके साथ ये खिलवाड़ हो रहा है, ये तो अन्याय है। इसमें हम
अच्छा, ये क्या लगता है आपको कि भारतीय रेलवे को BSSC का रोग लग गया है लेट वाला?
जी हाँ, वही रेलवे कर रहा है। ऐसा नहीं होना चाहिए था। हम लोग बहुत दिन से तैयारी कर रहे हैं। हम लोग सोचते हैं कि अब होगा एग्ज़ाम, अब होगा, तैयारी होते कर रहे हैं। कभी कभी डिमोटिवेट हो जाते हैं, लेकिन बोर्ड जो है एग्ज़ाम नहीं ले रही है, जिससे हम लोग को बहुत सारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है।
क्या लगता है आंदोलन ही एक उपाय है क्या एग्जाम का डेट लेने के लिए?
जी सर, वैसा ही बिना आंदोलन के सुनता कहाँ है। जिस तरह ट्विटर पर आंदोलन हुआ, उसके बाद में NTPC का एग्जाम का डेट जारी हुआ, उसके बाद में आंसर की जारी हुआ है। अभी कुछ
लेकिन ग्रुप डी का तो एग्जाम का डेट जारी नहीं हुआ।
नहीं, उसका कुछ नहीं दिया है अभी, कोई सूचना नहीं है ग्रुप डी का।
अच्छा, आपको क्या लगता है?
लगता है कि हम लोग 2019 में फॉर्म भरे, इतना दिन हो गया अभी तक कोई एग्जाम डेट ग्रुप डी का नहीं हुआ। जहाँ तक NTPC की बात है, एक एग्ज़ाम लेट से हुआ, उसके बाद कोई बहुत दिनों बाद आंसर की दिया गया और 2-3 महीना हो गए, अभी तक रिजल्ट नहीं आया। हम लोग रिजल्ट के इंतज़ार में है और RAILWAY GROUP-D के एग्ज़ाम डेट के इंतज़ार में हैं।
तो एग्जाम डेट के इंतजार में, हालांकि आपको बताएं कि जो शिक्षक हैं वो इसका बेड़ा उठाए हुए हैं और बहुत सारे और भी लड़के हैं यहाँ पर। और आपको बताएं 2 करोड़ 40 लाख संख्या कम नहीं रहती है। लेकिन आप लोग ये बताइए कि आखिर क्या लगता है सरकार इतना इग्नोर क्यों कर रही है? इतनी बड़ी संख्या है, युवाओं की संख्या है, गरीब छात्र ज़्यादा हैं इसमें और उनको इग्नोर किया जा रहा है।
गरीब छात्र इसमें बहुत लोग हैं। मेन में देखा जा रहा है कि इसमें बहुत लोगों को एक्सपायर भी पार कर रहा है और प्लस एग्ज़ाम इतना लेट लेट ले रहा है कि कोई पता ही नहीं चला कि कब एग्ज़ाम लेगा और छात्र लोग डिप्रेशन में भी चले जा रहे हैं इसमें। और जल्द से जल्द हम यही केंद्र सरकार से गुजारिश करेंगे कि एग्ज़ाम बहुत जल्द ले और जल्दी से रिजल्ट जारी करे और बहुत लोग को जल्द से ज्वाइन करवाएँ।
अच्छा, ये बताइए कि आप लोग जो हैं इतना ट्विटर ट्रेंड चलाएं, शिक्षक लोग भी कह रहे हैं कि हम लोग मीटिंग कर रहे हैं, क्या लगता है निष्कर्ष, शिक्षक लोग दबाव बना पाएगा या सिर्फ मीटिंग होते ही रह जाएगा?
देखिए, ये तो सरकार के ऊपर है, जितना हम लोग से हो रहा है, हम टीचर से हो रहा है उतना कर रहे हैं। पिछले 2 साल से टीचर और स्टूडेंट मिलकर प्रोटेस्ट कर रहे हैं, ट्विटर पर कर रहे हैं, फेसबुक कर रहे हैं, लेकिन सरकार जो है इसको इग्नोर कर देता है। तो हम लोग क्या करेंगे, आंदोलन ही हम लोग का अंतिम रास्ता है।
अच्छा, ये बताइए कि रेलवे में एक और चीज़ देखा जा रहा है, लगातार प्राइवेटाइजेशन किया जा रहा है और ये वैकेंसी को लटका के रखा गया है, क्या लगता है कहीं सीट कम ना कर दिया जाए या फिर इसको कहीं प्राइवेट हो जाने के कारण इसको रद्द तो नहीं कर दिया जाएगा?
सरकार को बेरोज़गारी जैसे जिस कंडीशन से अभी यहाँ सब भारत बेरोज़गारी इतना सारा, उसके बाद भी सारा कुछ निजीकरण करते जा रही है, ये सब तो गलत है, बहुत ज़्यादा गलत है। यहाँ स्टूडेंट कैसे पूरा दिन तैयारी करता है, लोग क्या खा के रहता है, कभी किसी को शायद ये सब चीज़ रियलाइज़ नहीं होगा। एक तो पहले भी रेलवे का फॉर्म 100-100 रुपये में लगभग भरा जाता था, इस बार लगभग दो एग्ज़ाम, एक एलपी का भी हुआ, उसमें भी हर एक फॉर्म का चार्ज कर दिया 500 रुपया, 500 रुपया, वो भी ये बोल के कि 400 रुपया आपको रिटर्न कर दिया जाएगा। अरे भाई क्या मतलब, स्टूडेंट से आप लोन ले रहा है, कर्ज मांग रहे हैं, समझ में नहीं आ रहा है। 400 रुपये जो एग्ज़ाम दिया वो ठीक है, नहीं दिया वो सेंटर भेजना चाहिए, नॉर्मल जगह भेज देता, अंडमान निकोबार सेंटर। इंसान 400 रुपये लाने के लिए जाएगा अंडमान निकोबार, बताइए, वो भी एग्ज़ाम भी ले रहा है इतना टाइम कि उसको कुछ पता भी नहीं चल रहा है कब नोटिफिकेशन आ जाए एग्ज़ाम, उसको जल्द से जल्द ले लेना चाहिए। पेंडिंग में जा रहा है एग्ज़ाम, इंसान लगभग आधा कितना सारे स्टूडेंट का तो एज निकल जाता है ऐसा करते करते। अभी तक वो भी फिर रिफंड के बारे में भी अभी तक कुछ सुनगुन हुआ ही नहीं। सारा कुछ गवर्नमेंट मतलब पूरा सोई हुई है, कुछ कुछ चिंता ही नहीं उसको, बेरोज़गारी क्या है क्या नहीं। हमें तो लगता है सबसे ज़्यादा बेरोज़गारी का इधर झेलना यही लगभग यही सरकार में लगभग देखा गया बहुत ज़्यादा।
युवाओं की सरकार आई थी, 2 करोड़ रोजगार का वादा किया गया और 2 करोड़ 40 लाख सोए को इग्नोर करके सोई हुई है सरकार।
जी बिल्कुल, इस बात पे कहीं हमारा जवाब यह है कि हमारे सरकार ने सिर्फ घोषणा करते हैं, बल्कि उस पर अमल नहीं करते हैं। जहाँ तक हमें पता है, जो NTPC की बहाली हुई है NTPC की, तो उसमें एग्ज़ाम तो कंडक्ट करा गया, लेकिन अभी तक हम लोगों को ना रिजल्ट दिया गया, ना ग्रुप डी का जो एग्ज़ाम है तो वो एग्ज़ाम का डेट दिया गया। हम लोगों का अंतिम रूप से मुझे यही लगता है, हम छात्रों को मिल के फिजिकली आंदोलन करने के लिए नौबत आ गया, क्योंकि इस तरह से हम लोग अब नहीं रुकेंगे और हम लोग एक दिन अवश्य जाके रेलवे को जाम करेंगे, चाहे जो भी हम लोग जहाँ तक बनेगा हम इस चीज़ को डिमांड करेंगे अपने सरकार से, और आपके माध्यम से, चैनल के माध्यम से ये ज़रूर कहेंगे सरकार को और RRB board को कि हमारे मांग को रखें और हमारे जो एग्ज़ाम का डेट है वो एग्ज़ाम को दें और हमारे NTPC result जल्द से जल्द घोषित किया जाए और हम बेरोजगारों छात्रों के लिए ये सुनवाई किया जाए।
एक एग्ज़ाम के पहले लगभग एक एग्ज़ाम इस इलेक्शन में लिया गया तो उसका फाइनल लगता है नेक्स्ट 4 साल वाला इलेक्शन में 2023 में लगता किया जाएगा। क्या हो रहा है समझ में नहीं आ रहा। 19 का वैकेंसी 2023 में लगता है ज्वाइन करवाएगा, क्लियर करवाएगा। वो एक PT लिया गया 3 साल में लगता है, 2.5-3 साल हो गया अभी तक एक PT, उसका भी मात्र कुछ नहीं, आंसर की सिर्फ आया NTPC का।
और मोदी जी बोलते हैं पकौड़ा,
भाई एक एक एग्जाम 6-6 महीना चल रहा है, क्या लगता है कि ये तो फिर अगर एग्जाम शुरू भी होगा तो 2022 तक तो एग्जाम लेने में चला जाएगा।
मोदी जी सोचते हैं उनके तरह हम लोग भी पकौड़ा तलें, तो ऐसा नहीं है। हम लोग इतना सुबह सुबह आते हैं, इतना मेहनत करते हैं, पकौड़ा तलने के लिए थोड़ी करते हैं।
ठंडा गर्मी सब सुबह
पढ़ते हैं तो हम लोग को जितना मेहनत करते हैं उस तरह का हम लोग का रोज़गार भी चाहिए, ठीक है। और ये <coughs> ग्रुप डी का एग्ज़ाम डेट जल्दी जारी किया जाए।
क्या लगता है कि ट्विटर पर चलाने से वो सुनने वाले हैं?
होना बहुत टाइम से हो रहा है प्रोटेस्ट, फिजिकली प्रोटेस्ट सबसे।
नहीं, कुछ नहीं होगा, फिजिकल प्रोटेस्ट करना ही होगा हम लोग को। हाँ, और बहुत ज़्यादा जनसंख्या में छात्रों को जमा होना होगा इसके लिए, और एकीकरण।
अब हम लोग तैयार हैं सर प्रोटेस्ट करने के लिए, चाहे जो हो जाएगा प्रोटेस्ट के लिए हम लोग तैयार हैं।
क्या?
अब जान रहे हैं कि
लेकिन यहाँ तो अभी शिक्षकों का जो है कोई कैबिनेट बैठक चल रहा है, तो मीटिंग चल रहा है 3-3 घंटा।
तो वही सर कहा जाता है ना, शिक्षा के एक बार और बात हम लोग मार रहे हैं, 2-3 दिन बोले हम लोग से, 2-3 तक और वेट कर ले रहे हैं, नहीं इसके बाद तो हम लोग नहीं मानेंगे सर। चाहे जो हम जान गए पकौड़ा तलेंगे नहीं हम लोग इतना मेहनत करते हैं तो ये पकौड़ा तलने के लिए नहीं किए हैं सर। हम लोग प्रोटेस्ट करेंगे, अब रेलवे बोर्ड देखे चाहे जिन देखे, लेकिन हम लोग करेंगे इसको, क्योंकि अपने उनको हम लोग को मानने पड़ना पड़ेगा, क्योंकि जान गया ट्विटर से कुछ नहीं होने वाला है सर। आप लोग जानते हैं, हम लोग इतना ट्विटर कर चुके हैं कि अब ट्विटर बस ट्विटर याद आ गया सुबह शाम, इसलिए हम लोग अब ओनली प्रोटेस्ट अब होगा। वो भी अब ऐसा होगा कि यही अंतिम पहली बार होगा, यही लास्ट बार होगा बस।
तो आपको बताएं कि दिलीप भी हैं साथ में। दिलीप, लगातार आप छात्रों के पक्ष को रखते रहते हैं। मैं छोटा सा कमेंट आपसे चाहूँगा कि आखिर 2 करोड़ 40 लाख, हालांकि बात तो कही गई थी एक साल में 2 करोड़ रोजगार देने की, और 2 करोड़ 40 लाख गरीब के बच्चे, पिछड़े इलाकों के बच्चे, और सबसे बड़ा दुर्भाग्य कि एग्जामिनेशन करवाने के लिए आंदोलन किया जा रहा है, रिजल्ट के लिए आंदोलन किया जा रहा है। कहाँ आखिर सरकार कहाँ जा रही है, कहाँ जा रहे हैं यहाँ के अफसर?
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि ये जो वैकेंसी थी वो चुनावी वैकेंसी थी, जिसको युवाओं ने उस समय नहीं समझा। ये 2019 में वैकेंसी मार्च में आई, उसके जस्ट एक महीना बाद इलेक्शन शुरू होना था और विज्ञापन में ये कहा गया कि सितंबर अक्टूबर में, माने 2019 में ही एग्जाम ले लिया जाएगा। लेकिन आज देखिए 2021 भी पार हो रहा है, अभी तक कोई सूचना नहीं है ग्रुप डी की परीक्षा की। और एनटीपीसी की भी हुई, तो जब ये ट्विटर पर महा आंदोलन हुआ पिछले साल, उसका असर हुआ। और असर इसलिए हुआ कि पीयूष गोयल उस समय रेल मंत्री थे, वो अच्छे आदमी हैं, इसलिए उनको हटा भी दिया गया, क्योंकि वो छात्र जब ट्विटर पर आंदोलन किए वो नोटिस जारी कर देते थे, छात्र हित में उनको हटा दिया गया। तो अब जो रेल मंत्री है उनका तो नाम भी नहीं हम ले सकते हैं, इसलिए नहीं ले सकते किसी काम के नहीं है, बस उनको बैठा दिया गया है। और ये एग्जाम तभी होगा जब नरेंद्र मोदी जी हरी झंडी देंगे, यानी कि प्रधानमंत्री जी जब कहेंगे तभी एग्जाम संपन्न होगा। ये किसी रेलवे भर्ती बोर्ड के बस की बात नहीं है, क्योंकि उनको स्वतंत्रता दी ही नहीं गई है, तो कैसे एग्जाम करा लेंगे। रेल मंत्री को औकात नहीं है कि एक शब्द बोल सके, तो रेलवे बोर्ड कहाँ की चीज़ है। तो जो भी कोई ये कह रहा है कि रेलवे भर्ती बोर्ड पे जाके हम ये आंदोलन करते कुछ करते, वो सब बरगलाने का तरीका है। रेलवे भर्ती बोर्ड आप पटना महेंद्रू में चल जाए या कहीं चल जाए, उसको औकात ही नहीं है कि वो कुछ बोल सकता है, तो वहाँ पे करने से क्या होगा। प्रोटेस्ट ऐसा होना चाहिए कि सीधा नरेंद्र मोदी जी तक जाए संदेश, नरेंद्र मोदी जी पर दबाव बने। ऐसा नहीं कि हम दिखाने के लिए कर रहे हैं कि महेंद्रू में चल जा रहे हैं वहाँ, उससे नहीं होगा। एक साथ आप डिजिटल करना है डिजिटल कीजिए, व्यापक कीजिए, दिखाने के लिए नहीं होना चाहिए। तो ज़्यादा दिन नहीं चलने वाला है, जल्द से जल्द देखते हैं जो डिसीजन शिक्षकों की आ रही है, उस जो भी डिसीजन आएगा हम उनके साथ करें। पहला दिन हम भी मीटिंग में थे, हमको पता है कि क्या हुआ नहीं हुआ, लेकिन हम सार्वजनिक नहीं करेंगे। लेकिन हम इंतजार कर रहे हैं कि जो शिक्षकगण देश भर के एकजुट होकर कर रहे हैं, जो प्रयास कर रहे हैं, उनको हम हाथ जोड़ के सलाम करते हैं, प्रणाम करते हैं कि बहुत अच्छा काम कर रहे हैं आप लोग, बस एकजुट होइए। आपसी मतभेद जो 2, 4, 5 टीचर हैं देश में, जो आपसी मतभेद इसलिए रख रहे होंगे कि कोचिंग के प्रतिस्पर्धा हो, तो इस सब चीज़ को छोड़िए और छात्र हित में आइए। और जो भी डिसीजन होगा डिजिटल प्रोटेस्ट का, हम उसमें भी साथ हैं। और डिजिटल प्रोटेस्ट से अगर सरकार नहीं मानती है तो फिजिकल प्रोटेस्ट तो हमारा ब्रह्मास्त्र है, उसको तो हम लोग चलाएंगे ही, ब्रह्मास्त्र से हम लोग नहीं लास्ट में चलाएंगे। लेकिन अगर डिजिटल प्रोटेस्ट की सहमति शिक्षकों की बनती है तो छात्र उसमें साथ हैं और हम भी साथ हैं। और जो शिक्षक, हम खुलेआम यहाँ से बोल रहे हैं कि जो भी शिक्षक हो, अगर छात्र हित में वीडियो बना के नहीं जारी करेंगे, जब भी प्रोटेस्ट होगा उस डेट के समर्थन में, और छात्रों से अपील नहीं करेंगे और सरकार से मांग नहीं करेंगे छात्रों की मांग को पूरा करने के लिए, और वीडियो नहीं बनाते हैं, चाहे वो यूट्यूब पे पढ़ाते हो या ऑफलाइन पढ़ाते हो, तो उन शिक्षकों का हम बहिष्कार करेंगे और छात्रों के बीच उनका नाम उजागर करेंगे कि देखिए इनका मकसद सिर्फ पैसा कमाना है, क्योंकि शिक्षकों की पहचान छात्र से है। और जब छात्र हित के लिए आप नहीं सोचेंगे, इसका मतलब आप बिजनेस कर रहे हैं, तो बिजनेस कर रहे हैं तो भाई और भी धंधा है, जाइए यहाँ दिखाइए ना कि हम स्टूडेंट के लिए सोच रहे हैं। और तमाम परीक्षार्थियों से भी हम ये कहना चाहते हैं कि ये आपकी लड़ाई है, खुद की लड़ाई है। आपकी संख्या लगभग 2.5 करोड़ है और आपको किसी से परमिशन लेने की जरूरत नहीं है। आपको दिलीप कुमार से परमिशन लेने की जरूरत नहीं है, आपको देश के किसी शिक्षक से परमिशन लेने की जरूरत नहीं है, आपको देश के किसी नेता से परमिशन लेने की जरूरत नहीं है। आपको अपनी लड़ाई खुद लड़नी है। तो आप सड़क पे उतरिए और दिखाइए सरकार को, 2.5 करोड़ संख्या है, सरकार बदल सकते हैं आप। 2.5 करोड़ बहुत होती है। जेपी आंदोलन बिहार से हुआ था, उसमें 2.5 करोड़ लोग भी नहीं थे, लेकिन इंदिरा गांधी की सरकार पलट गई। तो इस चीज़ को याद करिए, बिहार वो धरती है, हिंदुस्तान की धरती क्रांति की धरती है, बिहार की धरती क्रांति की धरती है, बदलाव की धरती है। तो एक बार अगर प्रोटेस्ट हो जाएगा ना तो सरकार हिल जाएगी। और अभी आप देख लीजिए कि यूपी जो ये चुनाव है वो लोकसभा चुनाव का पूर्वाभ्यास माना जाता है। तो आप लोग सीधा अनाउंस कीजिए, सब लोग वीडियो बना के डालिए कि अगर सरकार घोषित नहीं करती है परीक्षा की तिथि RAILWAY GROUP-D की और एनटीपीसी का रिजल्ट घोषित नहीं करती है, तो हम यूपी इलेक्शन में बीजेपी के विरोध में भी वोट करेंगे। बीजेपी के विरोध में सीधा बोलिए, बीजेपी के विरोध में वोट करेंगे, कि नरेंद्र मोदी तो बीजेपी के हैं, पार्टी के तो सब जानते हैं। और देखिए तुरंत चुनाव के चलते, हारने के चलते जब कृषि बिल वापस हो सकता है तो आपका परीक्षा की तिथि घोषित नहीं होगा, एनटीपीसी का रिजल्ट जरूर होगा, तुरंत होगा। और जो यूपी के भाई बंधु हैं, भाई बहन हैं, उनसे हाथ जोड़ के विनती है कि आप लोग खुलेआम आइए आगे, कम से कम सोशल साइट पे तो आइए और बोलिए कि यूपी चुनाव में हम बीजेपी के विरोध में वोट करेंगे। और देखिए तुरंत आपका एनटीपीसी का रिजल्ट आ जाएगा और RAILWAY GROUP-D की परीक्षा की तिथि भी हो जाएगी। और नहीं कीजिएगा, जाति धर्म हिंदू मुस्लिम कीजिएगा तो करते रह जाइएगा, नौकरी हाथ से चल जाएगी। आपको वोट जिसको देना है चुनाव में वो अलग मुद्दा है, उसमें हम नहीं करें, लेकिन अभी सरकार को दिखाइए कि अगर आपकी बात सरकार नहीं मानती है तो आप सरकार के अगेंस्ट में वोटिंग करेंगे। अगर एक बात और ध्यान रखिएगा कि 25 अक्टूबर 2019 को हम लोगों ने आंदोलन किया था पटना में और बिहार के कई जिलों में निजीकरण के खिलाफ, रेलवे निजीकरण के खिलाफ। उस समय कुछ शिक्षकों ने ही, पटना के कुछ शिक्षक ने ये कहा था कि दिलीप कुमार अफवाह फैला रहा है, इसको नेता बनना है। और रेल मंत्री ने नोटिस जारी किया था पटना के कोचिंग, बड़ा बड़ा कोचिंग सेंटर के आगे और रेल जितना भी स्टेशन है सब जगह कि कुछ असामाजिक तत्वों के द्वारा अफवाह फैला जा रहा है, रेलवे का निजीकरण नहीं होगा। आज आप देख लीजिए, दिलीप कुमार की बात सच हुई ना, रेलवे का निजीकरण हो गया। आज आपको खोजना पड़ेगा कौन रेलवे बचा हुआ है, कौन रेलवे स्टेशन का निजीकरण नहीं हुआ है। तो आप दूरदर्शी बनिए और सोचिए, अगर आप एकजुट होकर अभी नहीं सड़क पे उतरे तो दिलीप कुमार की इस बात को याद रखिएगा। ये जो आप लोग नौकरी का झांसा आपको दिया गया है ना, ये नौकरी जो वैकेंसी है वो भी कम कर दी जाएगी। हो सकता है कि कैंसिल भी ना वैकेंसी हो जाए। और ये मैं ऐसे नहीं बोल रहा हूँ, आप लोग याद कीजिए 2015 में क्या हुआ था, जो वैकेंसी पहले से आई थी सब कुछ हो चुका था, आपको ज्वाइनिंग लेटर मिलना था, 4000 सीट कम कर दिया गया। अगर दिलीप कुमार झूठ बोल रहा है तो जूता लेके मारिए हमको। अभी रात में ही मेरे पास फोन आया है, रेलवे एंड ये टेक्नीशियन का कोई वैकेंसी आई थी 2018 में, उन लोगों का सब कुछ हो चुका है, सिर्फ ज्वाइन कराना है। रांची से भेजा जा रहा है मुगलसराय, मुगलसराय से हाजीपुर। रात ही फोन आया मेरे पास, रिकॉर्डिंग भी है। और उन लोगों को देखिए ज्वाइन हो करना है और 3 साल से वो लोग भटक रहे हैं। तो आपकी तो अभी परीक्षा नहीं हुई है, तो इस बात की क्या गारंटी है कि आपकी परीक्षा होगी और ज्वाइनिंग हो जाएगा? तो आपको लड़ना पड़ेगा, नहीं लड़िएगा तो सरकारी नौकरी भूल जाइए। क्योंकि अभी देखिए सरकारी रेलवे ट्रैक पे जैसे बस चलता है ना रोड पे, वैसे रेलवे ट्रैक पे अब निजी ट्रेन चलाने की इजाज़त दी जा रही है। तो आप सोचिए सरकारी ट्रेन को क्या किया जाएगा, 10 घंटा लेट चलाया जाएगा जानबूझ के, कभी कैंसिल कर दिया जाएगा ताकि आप निजी ट्रेन में बैठने के लिए मजबूर हो जाए। और आप जब निजी ट्रेन चलेगी तो आपकी तो सरकारी वैकेंसी है, तो कैसे बहाली होगी भाई? थोड़ा सोचिए, दूर का सोचिए। तो ये वैकेंसी भी कैंसिल हो सकती है, इसलिए जितना जल्दी वैकेंसी पूरा हो जाए उतना आपके हित में है। तो इसलिए उतरिए, सड़क पे उतरिए। अगर डिजिटल प्रोटेस्ट की बात होगी उसमें भी साथ दीजिए, अगर शिक्षकगण साथ दे दिए, शिक्षकगण साथ दे दिए, और अगर आप घर बैठे रहिएगा तो फिर नहीं होगा। जैसा कि हुआ पिछले बार ट्विटर पे हुआ, 43 लाख ट्वीट हुआ। क्या आपकी संख्या 43 लाख ही है? 2.5 करोड़ संख्या है, क्यों नहीं 2.5 करोड़ ट्वीट हुआ? होना चाहिए था। इसलिए आप लोग जो भी हो, डिजिटल हो, हम इंतजार कर रहे हैं शिक्षकगणों के फैसले का, जो भी होगा हम उनके साथ खड़े हैं। और परीक्षार्थी लोग भी से भी अपील करते हैं कि आप लोग भी जो भी डेट डिसाइड होगा उस पर हम लोग आंदोलन डिजिटल भी होगा, डिजिटल भी करेंगे। लेकिन डिजिटल से सरकार नहीं मानी तो फिजिकल प्रोटेस्ट करेंगे। और जिन शिक्षक को सड़क पर उतरना होगा हमारे साथ उतरेंगे, जिनको नहीं उतरना है वो समर्थन जरूर करे, वीडियो बना के समर्थन करे, सरकार से मांग करे। इतना तो कर सकते हैं। हम ये नहीं कह रहे कि शिक्षक है तो आप सड़क पर उतरिए, हम ये नहीं कह सकते हैं। आपकी मर्जी, आपको उतरना है सड़क पर उतरिए, नहीं उतरना है नहीं उतरिए, आप स्वतंत्र है। लेकिन आप समर्थन तो कर सकते हैं ना, वीडियो बना के आप समर्थन कीजिए, सरकार से मांग कीजिए। जब आप नरेंद्र मोदी से डायरेक्ट कह सकते हैं कंगना के बारे में, आप बाबा रामदेव के बारे में बोल सकते हैं, आप कृषि बिल के बारे में सरकार का विरोध कर सकते हैं, तो या एनटीपीसी का रिजल्ट घोषित कराने के लिए आप वीडियो नहीं बना सकते हैं। और इसके बाद ग्रुप डी के एग्जाम का डेट घोषित कराने के लिए आप वीडियो बना के सरकार से मांग नहीं कर सकते हैं। अगर जो शिक्षक ऐसा नहीं करेंगे, इसका मतलब है कि उनको छात्र से मतलब नहीं है, सिर्फ उनको बिजनेस चलाना है, पैसा ऐंठना है छात्रों से। और ऐसे शिक्षकों का आप लोग बहिष्कार कीजिए, यूट्यूब पे आप लोग उसको अनसब्सक्राइब कीजिए, उसका वीडियो देखना बंद कीजिए और सार्वजनिक रूप से उसका नाम उजागर कीजिए, बहिष्कार कीजिए। हम तो करेंगे, हमको तो किसी का डर नहीं है। और दूसरा बात कि जब तक ग्रुप डी की परीक्षा की तिथि घोषित नहीं की जाती है, एनटीपीसी का रिजल्ट नहीं आता है, जितना भी मंत्री है, विधायक है, नेता है, कोई भी पक्ष विपक्ष का भी कोई नेता है, यहाँ तक कि प्रधानमंत्री को भी यूट्यूब पे डिसलाइक कीजिए, कमेंट में सीधा लिखिए, आप लोग डिमांड कीजिए जो आपका डिमांड है। और प्रधानमंत्री का भी कोई भी वीडियो आता है कहीं भी डिसलाइक मारिए या कमेंट कीजिए, चाहे कोई भी न्यूज़ चैनल हो, कुछ भी हो, सब जगह आप डिसलाइक कीजिए, सबको डिसलाइक कीजिए, कमेंट में आप जो डिमांड है वो मांग कीजिए।
ठीक है, तो दिलीप ने सारी बातें कर रखी और लगातार हम इस मुद्दे को उठा रहे हैं कि आखिर 2 करोड़ 40 लाख युवाओं से जुड़ा हुआ मुद्दा है और सरकार इस पर जो है गहरी नींद से सोई हुई है और कोई इसको लेकर अभी तक फैसला नहीं लिया गया है। तो अब देखने वाली बात है कि छात्र अब खुद बीड़ा उठाएंगे और एग्जाम के डेट के लिए आंदोलन जो है प्रस्तावित है। डेट और स्वरूप के लिए उसके बारे में चर्चा जो है, उसके बारे में सूचना जो है वो बाद में दे दी जाएगी, लेकिन लामबंद होना शुरू हो गया है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर करें, हमारे चैनल the India top को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।